हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप? ठीक होंगे। चलिए, मैं अब आपके सामने उत्तर मुग़ल का वीडियो लेके आया हूँ और मुग़ल साम्राज्य का मैं अंत कर रहा हूँ यहाँ पे, लास्ट उत्तर मुग़ल का वीडियो, ठीक है। तो उत्तर मुग़ल आपको याद हो तो हमने, मैं हेडिंग डाल रहा हूँ जिसका नाम है उत्तर मुग़ल। मुग़ल में आपको 1707 से और अट्ठारह तक लास्ट तक लगभग डेढ़ सौ साल का मुग़ल इतिहास पूरा कर रहा हूँ और यहाँ पे आपका मुग़ल का टॉपिक पूरा हो जाएगा। ठीक हो गई बात, चलिए मैं शुरू करता हूँ। देखिए 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई। औरंगज़ेब की मृत्यु हुई, कब हुई? 1707 में। अब औरंगजेब के लड़कों की अगर जो मैं बात करूं तो आप जानते हैं औरंगजेब के लड़के थे, एक था मुअज्जम, एक था आजम, एक था कामबख्श और एक था अकबर। आपको याद होगा शहजादा अकबर जिसने औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह किया था। ये तो पहले ही पराजित हो जाएगा, पहले ही समाप्त कर दिया जाएगा, पहले ही मर जाएगा ये अकबर, तो हम जानते हैं। यहाँ पर मैं आपको मेन मेन फोकस करा रहा हूँ जिससे आपका टाइम कम लगे और आपको ज़्यादा मटेरियल मिले। देखिए, इन भाइयों में उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो गया। देखिए, कहते हैं मुगलों में जब भी गद्दी पर शासक की मृत्यु होती है तो उनके लड़कों में गद्दी के लिए युद्ध हुआ। इसके कारणों में सबसे पहले कहा जाता है कि संभवतः कहते हैं कि इस्लाम में कोई ऐसा नियम नहीं है कि गद्दी पर कौन बैठेगा, यानी कि बड़ा बेटा बैठेगा या छोटा बेटा बैठेगा। चूँकि कोई भी गद्दी के लिए सब बराबर के दावेदार हैं, तो इससे क्या होता है, इससे होता यह है कि जब सारे ही बराबर के दावेदार हैं तो सभी आपस में संघर्ष करते हैं और अंततः क्या होता है, कोई भी राजा नया राजा बैठने से पहले वो खूनी संघर्ष करके बैठता है। लेकिन इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है जो भी गद्दी पर बैठेगा वो योग्य होगा, तभी उसे गद्दी मिलेगी। खैर, तो देखिए, मुअज्जम और आजम के बीच में एक युद्ध है जो परीक्षा की दृष्टि से आपके लिए महत्वपूर्ण है, वो मैं आपको बता देता हूँ। उस युद्ध का नाम है जजाओ का युद्ध। कौन सा युद्ध? जजाओ का युद्ध। इंपॉर्टेंट है। जजाओ के युद्ध में होगा क्या? जजाओ के युद्ध में ये आजम पराजित हो जाएगा और मुअज्जम विजयी हो जाएगा। ठीक हो गई बात। यहां पर आप देख लीजिए। और आजम की, मुअज्जम की सहायता कौन करेंगे? दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी इसमें मुअज्जम की सहायता करेंगे। मुअज्जम गुरु गोविंद जी की सहायता से गद्दी पर बैठेगा। ठीक हो गई बात। और ये किस नाम से बैठेगा? ये बैठेगा बहादुर शाह प्रथम के नाम से मुअज्जम गद्दी पर बैठ जाएगा। पेपर में एक दो बार पूछा गया बहादुर शाह प्रथम का नाम क्या था, तो मुअज्जम था। आप देख लीजिए, मैंने आपको बता दिया। चलिए मिटो रहा हूं मैं इसे। अब मैं शुरू कर रहा हूं बहादुर शाह प्रथम। देखिए बहादुर शाह प्रथम गद्दी पर बैठा है, यानी मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठा है। इसका काल होगा 1707 से 1712। जब ये गद्दी पर बैठेगा तो ये पैंसठ साल का होगा। पैंसठ साल की आयु में गद्दी पर बैठेगा। इसे पता नहीं था शासन में क्या हो रहा है और ये बड़ा लापरवाह था, इसलिए इसे बोलते हैं शाहे बेखबर, व्यंग के रूप में बोला जाता है। पैंसठ साल का आदमी गद्दी पर बैठ रहा है। देख लीजिए आप, जब मैं आपसे आपसे चर्चा करूंगा मुग़ल साम्राज्य के पतन के क्या कारण हैं, तो आप देखिए पैंसठ साल का गद्दी पर बैठ रहा है। सरकारी नौकरी में साठ साल में रिटायर हो जाता है आदमी, ये पैंसठ साल का बादशाह बन रहा है, वो भारत का बादशाह। तो आपको एक कमी अपने आप दिख रही होगी मुग़ल साम्राज्य के पतन के कारणों में कि एक तो आपसी संघर्ष और दूसरा क्या हो रहा है, कमजोर बादशाह गद्दी पर बैठ रहे हैं। चलिए इसके समय की मैं घटनाओं की अगर जो बात कर लेता हूँ, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। नंबर एक, इसने क्या किया था, इसने <clears throat> जो आपके मराठे कैद में थे शाहू और उसकी माता को क्या कर दिया था, रिहा कर दिया था, माता को रिहा कर दिया था। इसके समय की ये मेन घटना है। हम पीछे मराठों में ये पढ़ चुके हैं कि शाह बेखबर जो है गद्दी पर बैठेगा और ये मराठों के बीच आपसी संघर्ष कराने के लिए मराठों के शाहू और उसकी माता येसुबाई थी, उन्हें रिहा कर देगा। ये लोग महाराष्ट्र में जाएंगे, महाराष्ट्र में जाकर के हमने युद्ध पढ़ा था, खेड़ा का युद्ध होगा ताराबाई के साथ में, वो सारा का सारा मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो आप देख लीजिए बहादुर शाह प्रथम गद्दी पर बैठ गया है। इससे ज़्यादा कोई भी ज़्यादा क्वेश्चन इसके हैं नहीं। मैं नेक्स्ट चल रहा हूँ 1707 से 1712 तक बहादुर शाह प्रथम। चलिए बहादुर शाह प्रथम के बाद देखिए आपको मैं मुग़ल साम्राज्य की एक कमी बताता हूँ। इस समय मुग़ल साम्राज्य में क्या हो रहा है, हमने बात की थी कि भाई ये आपस में लड़के बैठते हैं गद्दी पर, तो उससे क्या होता है, उससे मजबूत शासक गद्दी पर बैठता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पर मुग़ल बादशाह जो है खुद तो इतने शक्तिशाली नहीं है कि वो नेतृत्व कर सकें, तो वो क्या कर रहे हैं, मुग़ल मुग़ल उमरा वर्ग या अमीरों की सहायता से गद्दी पर बैठ रहे हैं। तो इस समय दरबार में तीन गुट एक्टिव हो गए हैं, ये भी एक पतन का कारण है। एक होगा ईरानी गुट, एक होगा तुरानी गुट और एक होगा हिंदुस्तानी गुट। अब मैं आपको इन तीनों गुटों के नेताओं से परिचित करा देता हूं, फिर मेरा काम चल जाएगा। तो आप देख रहे हैं मुगल दरबार में गुटबंदी शुरू हो गई है और गुटबंदी में अब ये तीनों ही इस प्रयास में लग गए हैं कि जो बादशाह बने वो हमारे सहयोग से बने, यानी हमारा व्यक्ति बादशाह बने, और यहाँ संघर्ष शुरू हो गया है। अगर मैं बात करूँ ईरानी गुट का नेता कौन है, तो जुल्फिकार खां है। ठीक है, आईएएस में पूछा गया है एक बार क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। तुरानी गुट का नेता कौन है? चिनकिलिच खां। चिनकिलिच खां याद होगा आपको, हैदराबाद वाला वही है ये चिनकिलिच खां, जिसे हम निज़ाम कहेंगे, कहेंगे नहीं कहेंगे निज़ाम। और हिंदुस्तानी गुट का जो होगा उसका नाम होगा सैयद बंधु। तो इस प्रकार से मुगल दरबार में गुटबाजी शुरू हो गई है और संघर्ष। अब जो जो गुट सफल होता रहेगा उनका सहयोग से बादशाह बैठता रहेगा। इसका मतलब क्या है? बादशाह की स्थिति कमजोर है, मुगल साम्राज्य लड़खड़ाने लगा है। चलिए मैं आगे बताता हूं। चलिए, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं गद्दी पर जो बैठेगा वो होगा जहांदार शाह। कौन बैठ रहा है गद्दी पर? जहांदार शाह गद्दी पर बैठ रहा है। ठीक हो गई बात। जहांदार शाह गद्दी पर बैठ रहा है, ये किसके सहयोग से बैठ रहा है? ईरानी गुट की सहयोग से। अब ईरानी गुट का बादशाह बन रहा है जिसका नाम है जहांदार शाह। आप समझ गए। अब ईरानी गुट का नेता कौन था? ईरानी गुट का नेता जुल्फिकार खां था, यानी कि जुल्फिकार खां को मौका मिला और उसने अपने तरफ से बादशाह बैठा दिया जहांदार शाह। जैसे जुल्फिकार याद रखिएगा, और जैसे ही आपका जहांदार शाह गद्दी पर बैठा है। एक क्वेश्चन पेपर में आया हुआ, ये एक इसकी एक प्रेमिका थी जिसके चक्कर में ये फंसा हुआ था, तो वो है लाल कुंवर। तो देखिए बादशाह विलासी भी हो रहे हैं, ठीक बात है, बादशाह विलासी हो रहे हैं और साम्राज्य पे ध्यान कम और मौज मस्ती पर ध्यान ज़्यादा दे रहे हैं। ठीक हो गई बात। इसके समय के दो तीन क्वेश्चन हैं वो मैं देख लेता हूं। देखिए, इसने राजपूतों से संबंध सुधारने की कोशिश की, तो इसने आमेर के राजा जयसिंह को, सवाई जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दी। ये क्वेश्चन है इसका एक, वो हम देख लेते हैं। मिर्जा की उपाधि दी, ठीक हो गई बात। और दूसरा, मारवाड़ के अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि, अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि दी। तो आप देख सकते हैं महाराजा की उपाधि दी। ये राजपूतों से संबंध सुधारने का कहीं ना कहीं प्रयास हो रहा है। ठीक हो गई बात, तो मैंने आपको बता दिया। जुल्फिकार खां इनके समय में बड़ा चर्चा में रहेगा। ये जुल्फिकार खां अपने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए जाना जाएगा। जुल्फिकार खां ये इजारा व्यवस्था चलाएगा जमींदारी में, इजारा प्रथा। इजारा प्रथा क्या होती थी? भूमि को ठेके पर देने के सिस्टम को इजारा प्रथा कहते थे। ठीक हो गई बात, मैंने आपको बता दिया। इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन थे जहांदार शाह से संबंधित वो मैंने आपको बता दिए। जहांदार शाह ज़्यादा समय तक नहीं रहेगा, 12 से 13 तक गद्दी पर रहेगा जहांदार शाह। चलिए उसके बाद मैं नेक्स्ट आता हूं और फारूक सियर पे आता हूं। तीसरा शासक जो गद्दी पर बैठेगा उसका नाम होगा फारूख सियर। ठीक बात है, फारूख सियर है, इसका काल होगा 1713 से 1719 तक इसका काल होगा। ठीक हो गई बात। इसकी अब मैं आपको बताता हूं, इसे ना इसके समय के दो तीन कार्य देख लेते हैं। इसे ना घृणित कायर कहा जाता है इतिहास में। आप कहेंगे घृणित कायर क्यों कहा जाता है? देखिए, फारूक सियर जुल्फिकार खां के सहयोग से बैठा। ठीक ठीक हो गई बात। चलिए, सॉरी मैं गलत बोल गया। इसने जुल्फिकार खां की करेक्शन है यहाँ पे कि हत्या करवा दी, हत्या करवाकर गद्दी पर बैठा। और इसको गद्दी पर बैठाया किसने था? गद्दी पर बैठाया है भारतीय दल। भारतीय दल कौन? भारतीय दल है सैयद बंधु। इनका मैं आपको इंट्रोडक्शन अभी कराता हूं। सैयद बंधु के दो भाई हैं ये, एक का नाम है अब्दुल्ला खां और दूसरे का नाम है हुसैन अली। चलिए मैं एक बार रिकॉल करता हूं फिर देखते हैं। देखिए, हमने इससे पहले जहांदार शाह पढ़ा। जहांदार शाह 1712 से 1713 तक बैठा। जहांदार शाह जो है वो किसके सहयोग से गद्दी पर बैठा था? जहांदार शाह ईरानी नेता जुल्फिकार खां के सहयोग से गद्दी पर बैठा था। ठीक बात है। अब जहांदार शाह के बाद भारतीय दल हावी हो गया और भारतीय दल ने जुल्फिकार खां की हत्या करवा दी, हत्या कर दी। और भारतीय दल के सैयद बंधु हैं, सैयद बंधु ने अपनी तरफ से बादशाह बनाया है। बादशाह किसे बना दिया है? बादशाह बना दिया है फारूक सियर को। ठीक बात है। अब बादशाह फारूक सियर को बना दिया सैयद बंधुओं ने। अब सैयद बंधु जो हैं इनका बड़ा ही वो था, कड़क नियंत्रण था। ये तो था वजीर, ठीक होगी बात। और जो हुसैन अली था, हुसैन अली आपका सैन्य मंत्री था। ठीक बात है। हुसैन अली को सैन्य मंत्री बनाया गया, ये बना मीर बख्शी। और आपका अब्दुल्ला खां बना वजीर। और इन दोनों ने बादशाह पर बहुत नियंत्रण स्थापित कर दिया। बादशाह पर इतना नियंत्रण स्थापित कर दिया कि फारूक सियर इनकी ही हत्या का सांग रचने लगा। अब फारूक सियर इनकी ही हत्या का सांग रचने लगा, इसीलिए फारूक सियर को इतिहास में घृणित कायर कहा जाता है। कहते हैं जिसके सहयोग से वो गद्दी पर बैठा उन्हीं की हत्या का प्रयास कर रहा है, इसीलिए फारूक सियर को इतिहास में घृणित कायर कहा जाता है। ठीक हो गई बात। अब मैं फारूक सियर के तीन चार क्वेश्चन है जो पेपर की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, वो बता देता हूं मैं आपको। ठीक हो गई बात। देखिए, देखिए, बात फारूक सियर की हो रही है। फारूक सियर बीमार था। कहीं किताबों में लिखा हुआ है कि फारूक सियर के घर की महिला बीमार थी, कहीं लिखा है इसकी लड़की बीमार थी, कहीं लिखा फारूक सियर बीमार था। चलिए खैर, उससे आपको लेना देना नहीं। फारूक सियर बीमार था। फारूक सियर के समय एक सर्जन आएगा, सर्जन का नाम होगा हैमिल्टन। हैमिल्टन क्या करेगा? बादशाह को स्वस्थ कर देगा। बादशाह को किसने स्वस्थ करा? हैमिल्टन ने स्वस्थ कर दिया। ये ब्रिटिश सर्जन था। अब यहाँ पर सर्जन को इस सर्जन से खुश हुआ फारूक सियर। फारूक सियर ने 1717 का फरमान दिया है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है इतिहास में। 1717 का फरमान इतिहास में इसका बड़ा महत्व है। आप कहेंगे क्या हुआ इस फरमान द्वारा? इसने कहा अंग्रेज अब तीन हजार रुपये वार्षिक दें मुझे, एनुअली दें, और फ्री ट्रेड कर ले, यानी कि उन्हें किसी भी प्रकार की कोई चुंगी नहीं देनी पड़ेगी। इसे ही दस्तक के रूप में जाना जाता है। दस्तक का मतलब है बिना शुल्क के माल का आवागमन करना। तो तीन हजार रुपये वार्षिक के बदले दें, और आप फरमान दिया फारूक सियर ने अंग्रेजों को फ्री ट्रेड की अनुमति दी है। इतिहास में इसका बहुत महत्व है। मैं आगे आपको जब पलासी और बक्सर के युद्ध पढ़ाऊंगा अलग से, तब मैं आपको बताऊंगा इसका इतिहास में क्या महत्व है, क्या कारण रहे जो ये एक फरमान जो है युद्ध के कारण बनेंगे। ठीक होगी बात। चलिए फारूक सियर के और काम देख लेते हैं। फारूक सियर ने बंदा बहादुर को पराजित किया और हत्या कर दी। किसकी हत्या करी? बंदा बहादुर की हत्या करी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कहेंगे बंदा बहादुर कौन है? देखिए सिखों के दसवें गुरु थे, दसवें गुरु थे गोविंद सिंह जी। गोविंद सिंह जी का मैंने आपको बताया वो किसके समय थे? वो बहादुर शाह प्रथम के समय थे। बहादुर शाह प्रथम के समय जजाऊ के युद्ध में उन्होंने बहादुर शाह प्रथम की सहायता भी की थी, यानी मुअज्जम की सहायता भी की थी। 1708 में महाराष्ट्र के नांदेड़ में एक पठान जो है उन्हें छुरा मार देगा, उनकी मृत्यु हो जाएगी। तो वो सिखों की जो दसवें गुरु थे वो अंतिम गुरु थे। तो सिखों के अंतिम गुरु के बाद गुरु का पद समाप्त कर दिया गया और सिखों का नेतृत्व तो बंदा बहादुर के हाथ में आया है। इसने सिखों का बड़ा विस्तार किया और फारूक सियर के समय इसके साथ युद्ध हुआ। फारूक सियर ने इन्हें कैद कर लिया और दिल्ली में इनकी हत्या कर दी थी। ये आया है, ये मैं आपको बता दिया है। बाकी इनकी जो डिटेल है मैं आपको सिख लेके चलूंगा, गुरु गोविंद सिंह जी से लेकर के और पंजाब तक अठारह सौ उनचास तक मैं आपको लेके चलूंगा, तो वहां पे सारा डिटेल से क्रम से बताऊंगा। अभी आप फारूक सियर के रिस्पेक्ट में देखिए, बंदा बहादुर की इसने क्या कर दी, हत्या कर दी। अब फारूक सियर ने बंदा बहादुर की हत्या कर दी, ये तो सैयद बंधु को भी मारना चाह रहा है, मारना चाह रहा है सैयद बंधु को। तो सैयद बंधु ने 1719 में मराठा से संधि की, मराठा संधि। मैं आपको ये बता भी चुका हूँ मराठा संधि के बारे में, जिसे मराठा में मैंने बताया था, इसे मराठा का मैग्ना कार्टा कहते हैं। इस संधि को आपको वो याद होंगी शर्तें, ठीक बात है। उसी संधि के द्वारा ये तय हुआ था सैयद बंधु जो है फारूक सियर के फारूक सियर के हटाकर गद्दी पर किसी और को बिठाएँगे, उसमें मराठा जो है सैयद बंधु की हत्या करेंगे। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सैयद बंधु जो है <clears throat> अब्दुल्ला खां वजीर के पद पर था और हुसैन अली मीर बख्शी के पद पर था, यानी सैन्य था, और इन्होंने पूरा कंट्रोल कर रखा था। और फारूक सियर जो है कुचक्र रचने लगा। कुचक्र कैसे रचने लगा? वो सोचने लगा सैयद बंधु की हत्या कर दूँ। अब सैयद बंधु की हत्या कर दूँ तो उसने क्या करा, उसने सोचा अगर सैयद बंधु की हत्या करनी है तो सैयद बंधु को पहले दिल्ली से बाहर निकालना पड़ेगा और इनकी एकता को तोड़ना पड़ेगा। इसीलिए उसने क्या करा, हुसैन अली की नियुक्ति जो है दक्षिण में कर दी। हुसैन अली ने क्या करा, दक्षिण में गया नहीं और अपनी तरफ से एक प्रतिनिधि को दक्षिण में भेज दिया और दक्षिण में गया नहीं। तो बाद में <clears throat> Farooq sir ने एक शाही फरमान निकलवाया, शाही फरमान, और उसमें यह कहा गया कि हुसैन अली को दक्षिण में जाना ही पड़ेगा। अब हुसैन अली दक्षिण में गया तो फारूक सियर को लगा कि अब दोनों भाई अलग हो गए हैं, हत्या कर सकता हूँ। तो अब्दुल्ला खान ने दरबार में आना बंद कर दिया। उसे पता लग गया कि तेरे खिलाफ दरबार में षड्यंत्र हो रहे हैं और कभी भी तेरे को मारा जा सकता है। तो हुसैन अली जो है दक्षिण में मराठों के पास गया, मराठों से उसने संधि करी है, मराठा संधि, इसे कभी-कभी दिल्ली की संधि भी कहते हैं। कौन सी संधि? दिल्ली की संधि भी कहते हैं। और इसी संधि के द्वारा सैयद बंधु प्लस मराठा ने मिलकर के फारूक सियर की हत्या कर दी। और फारूक सियर का जो टॉपिक है वो यहाँ पर समाप्त हो जाएगा। 1713 से 1719 है फारूक सियर का काल, आप देख सकते हैं। ठीक हो गई बात, मैंने फारूक सियर के सारे क्वेश्चन आपको बता दिए हैं। अब मैं नेक्स्ट आता हूँ, कमजोर शासकों की लड़ी शुरू हो गई है। सैयद बंधु ने अब रफ़ी दर्जात को गद्दी पर बिठाया। किसे बिठाया? रफ़ी दर्जात को। मराठे याद होंगे तो मैंने आपको कहा था दिल्ली की संधि को अप्रूवल रफ़ी दर्जात देगा। रफ़ी दर्जात के बाद रफ़ी दौला को बिठाया गद्दी पर, रफ़ी उद्दौला को गद्दी पर बिठाया। ये कमजोर शासक हैं, एक के बाद ये कमजोर शासक हैं, ठीक बात है। उसके बाद गद्दी पर बैठेगा जो उसका नाम होगा मोहम्मद शाह। इसका काल होगा 1719 से 1748। तो आप देखिए 19 में फारूक सियर मरा और उसी एक साल में दो शासक को बैठाया और हटा भी दिया। मोहम्मद शाह भी किसके सहयोग से बैठा? मोहम्मद शाह भी सैयद बंधु ने बैठाया इसे भी। ठीक हो गई बात। मोहम्मद शाह को गद्दी पर बिठाया। एक पेपर में पूछा हुआ था मोहम्मद शाह का ओरिजिनल नाम क्या है, तो मोहम्मद शाह का ओरिजिनल नाम रोशन अख्तर है। पेपर में पूछे हुए क्वेश्चन है ये। तो रोशन अख्तर मोहम्मद शाह के नाम से गद्दी पर बैठा। अब मोहम्मद शाह ने हिंदुस्तानी दल, कौन था हिंदुस्तानी दल आपको याद होगा, जिसका नाम था निज़ाम या चिन किलिच खां, उसके साथ सहयोग करके सैयद बंधु की हत्या करवा दी। तो सैयद बंधु की हत्या किसने करवाई? सैयद बंधु की हत्या मोहम्मद शाह ने करवाई। किसके सहयोग से? निज़ाम के सहयोग से। आ, मैंने कहा था निज़ाम जो है तुरानी दल है, ठीक बात है, मैं गलत लिख गया थोड़ा सा, कोई बात नहीं, आप देख लीजिए। तुरानी दल था एक, हमने कहा था ईरानी दल, ईरानी दल का नेता जुल्फिकार खां था। एक था हिंदुस्तानी दल जिसके नेता थे सैयद बंधु, और तुरानी दल का नेता है निज़ाम। निज़ाम के सहयोग से मोहम्मद शाह ने सैयद बंधु की हत्या करवा दी। सैयद बंधु का चैप्टर इतना ही है। सैयद बंधु को भारतीय इतिहास में नृप निर्माता या शासक निर्माता की उपाधि दी जाती है। ठीक हो गई बात। अब मैं आ रहा हूं मोहम्मद शाह पे। मोहम्मद शाह गद्दी पर बैठ गया है और मैं अब मोहम्मद शाह के कार्य पढ़ूंगा। ठीक हो गई बात। चलिए, मोहम्मद शाह 1719 से 1748, आपको पता ही है सैयद बंधु की सहायता से गद्दी पर बैठा था, लेकिन निज़ाम के सहयोग से सैयद बंधु को उसने हटाया और इसने निज़ाम को क्या बनाया, अपना निज़ाम को इसने वज़ीर बनाया। निज़ाम इसका वज़ीर बन गया। ठीक हो गई बात। पहले मैं इसके क्वेश्चन पढ़ लेता हूं, फिर मैं आगे चलूंगा। मैंने आपको बताया था निज़ाम वही है जो हैदराबाद की स्थापना करेगा। हमने शकूर खेड़ा का युद्ध पढ़ा था, मुबारिज खां को पराजित करेगा। तो ये 1724 में नाराज हो जाएगा किससे, मोहम्मद शाह से। मोहम्मद शाह क्या था, मोहम्मद शाह रंगीला था, ये वेश्याओं के चंगुल में रहता था, इसे कुछ लेना देना नहीं था, मौज मस्ती में विलासी जीवन व्यतीत करता था। मोहम्मद शाह के समय अव्यवस्था फैलने लगी। निज़ाम जो योग्य था, निज़ाम अपना शिकार का बहाना करके हैदराबाद चला जाएगा और हैदराबाद में जाकर स्वतंत्र राज्य की स्थापना करेगा। आपको याद होगा मैंने शकूर खेड़ा का युद्ध पढ़ाया था 1724 का, पिछले वाली वीडियो में आपको याद होगा, उसी को मैं डिस्कस कर रहा हूं यहाँ पे। ठीक है, तो निज़ाम का तो हैदराबाद चला गया। उसके बाद मैं नेक्स्ट आ रहा हूं इसके क्वेश्चन। देखिए, भारत में जजिया 1720 में अंतिम रूप से समाप्त कौन करेगा? अंतिम रूप से समाप्त मोहम्मद शाह करेगा। ठीक हो गई बात। मोहम्मद शाह अंतिम रूप से जजिया समाप्त करेगा। जजिया की पूरी स्टोरी है, वो मैं आपको पहले बताया जजिया क्या होता था, और बाकी मैं आपको दिल्ली सल्तनत में डिटेल से पढ़ाऊंगा। ठीक बात है। देखिए, मोहम्मद शाह के समय बंगाल आज़ाद हो गया। बंगाल को आज़ाद किया मुर्शीद कुली खान। ये बड़ी इतिहास की घटना है। बंगाल स्वतंत्र हो रहा है जी। ठीक हो गई बात। अवध स्वतंत्र हो गया। अवध को किसने स्वतंत्र किया? सादत खां। ठीक बात है। हैदराबाद स्वतंत्र हो गया। हैदराबाद को स्वतंत्र किसने किया? निजाम ने स्वतंत्र राज्य की स्थापना की हैदराबाद में। भरतपुर का जाट राज्य स्वतंत्र हो गया। बदन सिंह ने भरतपुर का जाट राज्य बदन सिंह ने स्वतंत्र किया।
तो इस प्रकार से ये मुगलों के, अब देखिए मुगलों का पतन होता दिख रहा है आपको। मुगल जो है अलग अलग राज्य जो हैं केंद्र से अलग होते जा रहे हैं और ये शक्तिशाली होते जा रहे हैं। तो मैं आपको बाद में दिखाऊँगा, अब जब हम पढ़ेंगे इन्हें अलग से पढ़ना पड़ेगा, इनके बहुत क्वेश्चन आते हैं। बंगाल में ही तो हम पलासी बक्सर लड़ेंगे, अवध भी तो सहयोग करेगा, हैदराबाद का हमने टॉपिक पढ़ लिया है मराठों के साथ संघर्ष। तो इस तरह से ये अलग से पढ़ने पड़ेंगे, पूरा अलग टॉपिक है ये। ठीक हो गई बात। तो मोहम्मद शाह के समय की और महत्वपूर्ण घटनाएँ बताता हूँ मैं आपको। सत्रह में मराठे दिल्ली पहुँच गए, आपको याद होगा मराठे सत्रह में दिल्ली पहुँच जाएँगे और मुगल बादशाह को घेर लेंगे। ठीक बात है, 500 घेड़े घोड़े लेकर बाजीराव प्रथम, हमने बात भी की थी, दिल्ली पहुँच जाएगा। फिर मैं आपको पिछली वीडियो का रिकॉल करता हूँ। तो मोहम्मद शाह अपने सहयोग के लिए किसे बुलाएगा? निज़ाम को बुलाएगा। निज़ाम नीचे से सेना लेके आएगा। 1738 में भोपाल का युद्ध होगा, भोपाल के युद्ध में निज़ाम पराजित हो जाएगा और निज़ाम जो है संधि होगी। संधि का नाम क्या था आप बताइए? संधि, संधि होगी। संधि आप मेरे को कमेंट में बताइएगा संधि का नाम क्या था। संधि के बाद क्या होता है? संधि के बाद मालवा का क्षेत्र जो है मोहम्मद शाह मराठों को दे देता है। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ पिछली वीडियो में, आपको याद होगा अगर आपने पिछली वीडियो देखी है मराठा वाली। ठीक है, इसके समय की और घटनाएँ बताता हूँ मैं मोहम्मद शाह के समय की। देखिए मोहम्मद शाह के समय सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का आक्रमण, ये तो इतिहास में बड़ी महत्वपूर्ण घटना है। नादिर शाह का आक्रमण। नादिर शाह कहाँ का है? इसे ईरान का नेपोलियन कहते हैं। क्या कहते हैं? ईरान का नेपोलियन। ठीक बात है, यहाँ पर एक युद्ध होगा जिसका नाम है करनाल का युद्ध। शॉर्ट में बताऊँगा मैं आपको फटाफट। करनाल का युद्ध नादिर शाह वर्सेस मुगल। ठीक है, देखिए मुगल बादशाह आपसे पूछे, जब नादिर शाह का आक्रमण हुआ तो बादशाह कौन था? मोहम्मद शाह था। करनाल का युद्ध किस किस के बीच में हुआ? ये हुआ। ये कब हुआ था? फरवरी सत्रह सौ उनतालीस में। ठीक हो गई करनाल का युद्ध। अब आप इसमें दो चार चीजें समझ लीजिए, फिर मैं आगे चलता हूँ। देखिए नादिर शाह जो है इस युद्ध में विजयी हो जाएगा, मुगल बादशाह हथियार डाल देगा और मुगल बादशाह हथियार डालने के बाद बातचीत करने के लिए किसे भेजेगा? निजाम को भेजेगा। निजाम कौन? चिन किलिच खां। चिन किलिच खां वही निजाम है जो हैदराबाद चला गया था, वो मुगल बादशाह की सहायता के लिए आएगा और नादिर शाह से बातचीत करेगा और बात तय हो जाएगी कि नादिर शाह को 50 लाख रुपए देंगे युद्ध हर जाने के रूप में और नादिर शाह वापस चला जाएगा। बिल्कुल ठीक बात हो गई, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। लेकिन नादिर शाह को इतने में एक कान भर देगा जिसका नाम होगा सादत खां।
याद है आपको, अभी मैंने बताया था अवध का नवाब था ये सादत खां, इसने नादिर शाह के कान भर दिए। इसने कहा 50 लाख में तो आप बहुत कम में सौदा कर रहे हो, कम से कम 20 करोड़ रुपए मिलेंगे आपको, आप कहाँ 50 लाख में मान गए हैं। नादिर शाह कहेगा भाई ये तो बड़ी गड़बड़ है। आपको मैं एक बात बताऊं, जब निज़ाम नादिर शाह से बात करने जाएगा ना, तो नादिर शाह निज़ाम से पूछेगा, यार तुम इतनी बड़ी सेना, इतना योग्य तेरे जैसा व्यक्ति, फिर भी तुम पराजित हो रहे हो, कारण क्या है? उसने कहा था महाराज आप जल्दी ही समझ जाओगे, दरबार में गुटबाजी है। और तुरंत ही पता लग गया, सादत खान ने जब नादिर शाह के कान भरे वो समझ गया, ओफो इनके घर में क्या है, गृह क्लेश चल रहा है, एक दूसरे को गिराने के प्रयास कर रहे हैं। और सादत खान ने वही किया, सादत खान ने नादिर शाह को भड़काया। नादिर शाह ने खूब लूटपाट करी और यहाँ से तख्ते ताउस ले गया। आपको याद होगा तख्ते ताउस शाहजहाँ वाला, तख्ते ताउस में ही कोहिनूर हीरा भी था, तो ये कोहिनूर हीरा भी अपने साथ ले जाएगा। बाद में मैं आपको कोहिनूर हीरे की कहानी बताऊंगा। तो आप देखिए तख्ते ताउस को कौन ले जाएगा, नादिर शाह ले जाएगा। और बहुत से कारीगर, बहुत सी किताबें, फारसी साहित्य और दुनिया भर की चीज़ें जो है नादिर शाह अपने साथ ले जाएगा अपने देश। ठीक हो गई बात। तो ये महत्वपूर्ण घटना थी मोहम्मद शाह के समय की। करनाल का युद्ध मैंने आपको बता दिया, करनाल के युद्ध में क्या हुआ, किसने मांडवाली करी, किसने भड़काया, नादिर शाह क्या क्या ले गया, वो सारी बातें हो गई, मैंने आपको बता दिया। अब मुगलों की हार का क्या कारण है आप समझ गए होंगे। चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ। मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद देखिए नादिर शाह जो है, नादिर शाह भी सत्रह सौ सैंतालीस में मर जाएगा। नादिर शाह मर गया, चलिए खत्म हो गई बात, हमें इससे कुछ नहीं लेना देना, ये वापस चला गया था और मर गया। अब यहाँ पर गद्दी पर जो बैठा दिल्ली पे, उसका नाम है अहमद शाह। ठीक हो गई बात। इसका काल है 1748 से सत्रह सौ चौवन, 1748 से सत्रह सौ चौवन इसका काल है। ठीक बात है। इसके समय में पांच बार आक्रमण होंगे। अब नादिर शाह के बाद भारत पर आक्रमण कौन कर रहा है, वो कर रहा है अहमद शाह अब्दाली। नादिर शाह का उत्तराधिकारी जो होगा वो अहमद शाह अब्दाली होगा, जो भारत पर पांच बार आक्रमण इसके समय में करेगा। ठीक हो गई बात। उसके बाद नेक्स्ट आ रहा हूं मैं, नेक्स्ट बादशाह बनेगा ऐसे ही, जिसका नाम होगा आलमगीर सेकंड। इसका काल होगा सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ। इसके समय भी दरबारी गुटबाजी बड़ी ही चरम पे होगी और इसका सेनापति होगा इमादुल मुल्क इमादुल मुल्क की ये कठपुतली बनकर रहेगा, बिल्कुल जो वो कहेगा वही होगा। तो आप देखिए मुगल बादशाहों की क्या हालत हो गई है, इमादुल मुल्क की कठपुतली बनकर ये अपना सारा का सारा कार्यकाल बता देगा। आपसे पूछे जब पलासी का युद्ध हुआ तो मुगल बादशाह कौन था, तो पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। तो आप देख सकते हैं पलासी के युद्ध के समय बादशाह आलमगीर द्वितीय है। हालांकि मुगल बादशाह का कुछ लेना देना नहीं है, पलासी का युद्ध बंगाल के नवाब और अंग्रेजों के बीच झड़प है, इसमें मुगल बादशाह कोई रोल नहीं है, बाद में हम पढ़ेंगे। लेकिन आपसे पूछ ले भाई मुगल बादशाह कौन था उस समय, वो तो बताना चाहिए आपको, तो क्वेश्चन बनता है आलमगीर द्वितीय के समय हुआ था। चलिए मैं नेक्स्ट आ रहा हूं, नेक्स्ट आता हूं तो अब आता है शाह आलम द्वितीय। देखिए याद कैसे करें, आ, हमने सत्रह सौ उन्नीस से अड़तालीस तक मोहम्मद शाह पढ़ा, फिर ऐसे अहमद शाह, फिर ऐसे ही आलमगीर द्वितीय, फिर आलमगीर द्वितीय का द्वितीय उठाइए तो शाह आलम द्वितीय। ठीक हो गई बात, तो क्रम सा लग जाएगा एक। इसका काल होगा सत्रह सौ उनसठ से अठारह सौ छह होगा इसका काल शाह आलम द्वितीय का। इसके समय की घटनाएं को अगर मैं देख लूं तो ये बक्सर के युद्ध में पराजित, कौन से युद्ध में? बक्सर के युद्ध में पराजित। मुगल बादशाह अंग्रेजों से पराजित हो जाएगा बक्सर। तो बक्सर के युद्ध में शाह आलम पराजित हो जाएगा, इसकी मैं बात कर रहा हूं। आप कहेंगे बक्सर के युद्ध में, देखिए बक्सर के युद्ध में क्या होगा, अंग्रेजों के विरुद्ध एक गुट बनेगा, एक होगा मीर कासिम, मीर कासिम, एक होगा शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला, और एक होगा मुगल बादशाह। इन तीनों का जो गुट होगा यही अंग्रेजों के विरुद्ध बक्सर के युद्ध में पराजित होगा। वो बक्सर के युद्ध में मैं डिस्कस करूंगा आपसे। तो देखिए बक्सर के युद्ध जब हुआ, कौन बादशाह था? शाह आलम द्वितीय। कौन पराजित हुआ? शाह आलम द्वितीय। किससे पराजित हुआ? अंग्रेजों से। कौन कौन का गुट था? तो तीनों थे। ये बंगाल का अपदस्थ, इसे गद्दी से हटा दिया था अंग्रेजों ने, अपदस्थ नवाब, ये अवध का अपदस्थ नवाब और ये मुगल बादशाह। ठीक हो गई बात। तो चलिए यहाँ पे हुआ क्या वो मैं बता देता हूँ आपको इसके समय की। तो बक्सर के युद्ध में पराजित होने के बाद शाह आलम ने एक संधि की थी सत्रह सौ पैंसठ में। उस संधि का नाम था इलाहाबाद की संधि। मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं एक बार मराठों में, इलाहाबाद की संधि। और आपको पता है इस संधि के द्वारा ये सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ इकहत्तर तक इलाहाबाद में अंग्रेजों का पेंशन याफ्ता रहेगा। क्या रहेगा? अंग्रेजों का पेंशन याफ्ता, यानी अंग्रेजों का पेंशन घर बन जाएगा ये। ठीक बात है। फिर मैं आपको बता देता हूं, आपको याद होगा सत्रह सौ बहत्तर में इसे ही महादजी सिंधिया, पिछली वीडियो में मैं डिस्कस किया था, मराठे यानी कि महादजी सिंधिया दिल्ली की गद्दी पर बिठाएँगे अपनी तरफ से। कहां पे बिठाएंगे? दिल्ली की गद्दी पर बैठाएंगे। तो आपको याद आ गया होगा। अब ये 1772 में दोबारा दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाएगा महादजी सिंधिया के प्रयासों से। ठीक है, इसके समय का जो क्वेश्चन है मैंने आपको बता दिए। एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, एक बार पूछा हुआ है आईएएस में कहीं वो। देखिए, किस मुगल बादशाह की उसके कादिर, गुलाम कादिर ने अंधा कर दिया था? तो गुलाम कादिर ने इसे, इसे गुलाम कादिर जो है 1780 में अंधा कर देगा। ये पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, अंधा कर देगा। ठीक हो, गुलाम कादिर ने 1780 में इसे अंधा कर दिया था। फिर आपसे पूछे किसके समय, ये देखिए इसका काल था, आ, हमने पढ़ा था, इसका काल था सत्रह सौ उनसठ से 1806 था ना इसका काल, आपको याद हो मैं लिख देता हूं, सत्रह सौ उनसठ से 1806 था इसका काल। तो अंग्रेज 1803 में दिल्ली पर कब्जा कर लेंगे। अब आपसे पूछे किस मुगल बादशाह के समय अंग्रेज दिल्ली पर कब्जा कर लेंगे, तो आप कहेंगे शाह आलम द्वितीय के समय अंग्रेज दिल्ली पर कब्जा कर लेंगे। ठीक हो गई बात। चलिए मैं नेक्स्ट आ रहा हूं और ख़त्म कर रहा हूं उन्हें। चलिए उसके बाद गद्दी पर बैठेगा जिसका नाम होगा अकबर सेकंड। जो मुगल बादशाह गद्दी पर बैठेगा उसका नाम होगा अकबर सेकंड। इसका काल होगा 1806 से 1837। तो अंग्रेजों ने 1803 में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था, हमने जैसे देखा। तो अकबर द्वितीय गद्दी पर बैठेगा 1806 में, तो इसका मतलब कौन गद्दी पर बैठा रहा है इसे? अंग्रेज बिठाएंगे। तो मुगल, पहला मुगल बादशाह जो अंग्रेजों के सहयोग से गद्दी पर बैठा वो है अकबर सेकंड। ये इतना सीमित हो जाएगा कि लाल किले तक इसकी सत्ता रह जाएगी, लाल किले तक सीमित रह जाएगी मुगल बादशाहत। कहां तक रह जाएगी? लाल किले तक मुगल बादशाहत सीमित रह जाएगी। ठीक हो गई बात। उसके बाद ये अपनी पेंशन बढ़वाने भी, आप देखिए पेंशन बढ़वाने भी इंग्लैंड में महारानी के पास राजा राम मोहन राय को भेजेंगे। किसे भेजेगा? राजा राम मोहन राय को इंग्लैंड भेजेंगे कि भाई मेरी पेंशन बढ़वा लो। उन्हें राजा की उपाधि देंगे और इंग्लैंड भेजेंगे कि मेरी पेंशन बढ़वा दो। खर्चा नहीं चल रहा होगा भाई का। तो अब देखिए क्या स्थिति आ गई है मुगल बादशाहों की कि कैसे पतन की ओर आते जा रहे हैं और दिल्ली तक सीमित रह गए हैं। ठीक हो गई बात। चलिए इसके बाद मैं नेक्स्ट आ रहा हूं, अकबर द्वितीय के यही क्वेश्चन है।
उसके बाद उनका लड़का बैठेगा जिसका नाम होगा बहादुर शाह, जो ज़फ़र के नाम से कविताएँ लिखता था। अठारह सौ सैंतीस सत्तावन बासठ, मैंने देखी कैसे लिखा। अठारह से सत्तावन तक तो ये बादशाह रहेगा। क्यों? अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह होगा उसका नेतृत्व यही करेगा। बूढ़ा आदमी होगा, जबरदस्ती नेतृत्व करेगा। ठीक होगी। अठारह सौ सत्तावन में हम पूरा डिस्कस करेंगे। सत्तावन में विद्रोह के बाद इसे रंगून भेज देंगे। रंगून भेज दिया। पिया कहाँ गए? पिया गए रंगून। इनकी वहाँ पर मृत्यु कहाँ हो जाएगी? अठारह सौ बासठ में मृत्यु हो जाएगी वहाँ पर। इनकी कब्र पे वहाँ क्या लिखा हुआ है? इनकी, इन्होंने अपनी कब्र बनवाई थी दिल्ली में, उस पर लिखा हुआ है ज़फ़र इतना बदनसीब निकला कि मुल्क की दो गज ज़मीन भी नसीब ना हुई। और यहाँ से आप देखिए मुग़ल बादशाहत अठारह सौ सत्तावन में समाप्त हो जाएगी। अब एक क्वेश्चन हमारे सामने बनता है कि देखिए 1526 में स्थापित मुग़ल बादशाहत पिछले डेढ़ सौ साल में ही ताश के पत्तों की तरह धड़धड़ा कर गिर गई, ऐसे क्या कारण है? तो इतिहासकारों में ये भी चर्चा का विषय रहता है, तो मुझे उसे चर्चा कर लेनी चाहिए। आपको चार पांच पॉइंट बता देता हूँ, उन्हें देखना चाहिए। मुग़ल साम्राज्य के पतन के कारण, पतन के कारण कभी आप कहीं मेंस वेंस लिखने लगे तो आपको डिस्कस करना चाहिए। मैं शॉर्ट में लिखूंगा, आपको समझ आएंगे, क्योंकि अगर आपने सारा देखा है तो। मैं पहला ही लिख रहा हूं, कमजोर उत्तराधिकारी। डेफिनेटली देखिए मुग़ल साम्राज्य एक केंद्रीकृत राज्य था। केंद्रीकृत राज्य की सेंट्रलाइज शासन जो होता है उसकी विशेषता होती है वो जब तक बढ़िया चलता है जब तक बादशाह योग्य हो। अगर बादशाह कमजोर हो जाएगा तो क्या होगा, दरबार में क्या शुरू हो गई, गुटबाजी शुरू हो गई, गुटबाजी शुरू हो गई तो मुग़ल बादशाह क्या पतन की ओर चल पड़ा। ठीक बात है। कुछ इतिहासकार कहते हैं औरंगजेब की दक्षिण नीति जो है वो भी साम्राज्य के पतन के लिए महत्वपूर्ण रूप से उत्तरदायी है। औरंगजेब ने आपको पता है अपने जीवन के 25 साल दक्षिण में बिताए, तो इतिहासकारों का एक वर्ग ये कहता है कि 25 साल दक्षिण में बिताए और उत्तर भारत की राजनीति में ध्यान नहीं दे पाया, जिस कारण से कई संकट खड़े हुए और पतन का कारण बनी। कुछ लोग कहते हैं साम्राज्य का विस्तार, मुग़ल साम्राज्य का ऊपर से लेकर दक्षिण तक विस्तार हुआ। आप जानते हैं औरंगजेब के समय 20-21 प्रांत तक हो जाएंगे, बीजापुर गोलकुंडा तक हो जाएंगे। तो कहते हैं कि इतने बड़े साम्राज्य पर अच्छे संचार साधनों के अभाव में नियंत्रण मुश्किल था। ये भी मुग़ल साम्राज्य के पतन का एक कारण बना।
सतीश चंद्र जैसे इतिहासकार कहते हैं जमींदारी व्यवस्था भी, जमींदारी व्यवस्था भी साम्राज्य के पतन के लिए कुछ उत्तरदायी है। वो कहते हैं मुग़ल साम्राज्य के पतन का बीज उसके उत्थान में ही छुपा हुआ है, तो जमींदारी व्यवस्था को पतन का कारण मानते हैं। कुछ कहते हैं विदेशी आक्रमण। विदेशी आक्रमण में आप देखेंगे नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली और उसके बाद अंग्रेज। कौन कौन से? नादिर शाह, फिर अहमद शाह अब्दाली और फिर अंग्रेज। ये जो हैं पतन के लिए प्रमुख रूप से कारक रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं औरंगजेब की धार्मिक नीति। अकबर ने इतने विशाल साम्राज्य का निर्माण एक सुलह कुल की नीति के आधार पर किया था, सभी वर्गों को साथ लेकर चला। औरंगजेब ने राजपूतों का सपोर्ट खो दिया, राजपूत सहयोग खोया, कई ऐसे कार्य किए जो धर्मांधता से, धर्मान, धर्म की दृष्टि से आ, सही नहीं दिखते हैं, जिससे है एक बड़ा वर्ग जो है साम्राज्य की, साम्राज्य से दूर हो गया, या यूँ कहिए कि साम्राज्य ने एक बड़े वर्ग की निष्ठा खो दी और जिससे आधार कमज़ोर हो गया और मुग़ल साम्राज्य पतन की ओर अग्रसर हुआ। तो मैंने आपको प्रमुख कारण बता दिए मुग़ल साम्राज्य के पतन के कारण। कई बार ऑब्जेक्टिव में भी वो थ्योरी में क्वेश्चन डाल देता है, तो आपको ये सारे कंसेप्ट समझ आ रहे होंगे। मैं हाथों हाथ बताता चला हूँ कि देखिए कमज़ोर उत्तराधिकारी रहे, ये कारण रहे, ये कारण रहे, ये कारण रहे। अगर ये आपको समझ आ रहे हैं तो आप समझिए आपको पूरा मुग़ल साम्राज्य समझ आ रहा है। ठीक होगी बात। चलिए मैं इतना छोड़ता हूँ वीडियो को। Thank you, ध्यान रखिएगा अपना।